हेलो दोस्तों and welcome to Auto India. तो आज हम बात करेंगे Tata 2825.TK tipper के बारे में और ये BS6 model है। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसकी कंप्लीट डिटेल्स बताऊंगा, इसकी प्राइस, इसकी स्पेसिफिकेशन, इसका ग्रॉस व्हीकल वेट और इसकी वारंटी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, तभी आपको इसकी सारी डिटेल्स मिल पाएंगी। और हाँ दोस्तों, अगर आपको हमारी तरह ट्रक पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल बटन को जरूर दबा देना, क्योंकि ऐसे BS6 truck की वीडियो हम आपके लिए आगे भी लेके आएंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ट्रक्स के बारे में और जानना है या फिर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो हमें Auto Gear India के नाम से इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसके ग्रॉस व्हीकल वेट से स्टार्ट कर लेते हैं। जो इसका ग्रॉस व्हीकल वेट है वो 28,000 किलो है और इसकी प्राइस है वो स्टार्ट होती है 37.85 लाख से और वो जाती है 44.62 लाख। ये एक्स शोरूम प्राइस बता रहा हूं मैं, और ये डिपेंड करता है आप कौन सा वेरिएंट लेते हैं। तो जो स्टार्टिंग प्राइस है वो 37.85 लाख है और जो इसकी टॉप वेरिएंट आता है उसकी प्राइस है 44.62 लाख। और इसके अंदर आपको जो वारंटी मिलती है वो 6 ईयर की, 6000 आवर्स की ऑन ड्राइव लाइन वारंटी मिलती है और जो सर्विस इंटरवल है वो 1500 आवर्स है। तो दोस्तों ये तो हो गई इसकी प्राइस, वारंटी और इसका ग्रॉस व्हीकल वेट। अब इसके जो आउटर लुक है उसके बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद इसके कैबिन के बारे में बात करेंगे। और ये एसी वेरिएंट है दोस्तों, मैं आपको बता दूं ये एसी वेरिएंट है। इसके अंदर ब्लोअर, जो एक ब्लोअर वाला वेरिएंट भी आता है, लेकिन ये एसी वाला मॉडल है। तो फ्रंट में आपको हेलोजन बल्ब्स मिलते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं वही सेम सिग्ना कैबिन मिलता है इसके अंदर। और ये फ्रंट में विंडशील्ड प्लस ड्यूल वाइपर्स मिलते हैं। ये 2825.TK की बैजिंग। अब इसके कैबिन के बारे में बता देता हूँ मैं आपको कि कैबिन में कितना स्पेस है, क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं। तो यहाँ से इजीली ड्राइवर इसके अंदर चढ़ सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी कैबिन के अंदर चढ़ने में। ये हैंड ब्रेक लीवर के कंट्रोल्स, और यहाँ से चढ़ के अंदर जा सकता है ड्राइवर। और ये सीट्स, एयर सीट्स मिलती हैं, सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल है इसकी। और ये इसका स्टीयरिंग व्हील, पावर स्टीयरिंग मिलता है इसके अंदर आपको। ये इसका instrumental cluster, speedometer, RPM meter और एमआईडी मिलता है। इसके अंदर आपको गियर शिफ्ट एडवाइजर मिलता है दोस्तों एमआईडी के अंदर। बाकी फ्यूल वगैरह कितना है वो और एडब्लू कितना है वो बताता है ये, इसको आप एडजस्ट भी कर सकते हैं। और ये वाइपर कंट्रोल, ये लाइट्स के कंट्रोल, ये ब्लोअर वेंट देख सकते हैं आप यहाँ पे। और ये Fuel Economy switch मिलते हैं आपको यहाँ पे। आ, इसके अंदर आपको हिल स्टार्ट स्विच भी मिलता है। और ये एसी के कंट्रोल यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये इसका 9 स्पीड ट्रांसमिशन का गियर नॉब। और ये डे कैबिन मिलता है आपको, स्लीपर कैबिन नहीं मिलता है इसके अंदर। और ये इसकी एलईडी लाइट। बाकी ओवरऑल कैबिन है, काफ़ी सही कैबिन है इसका। यहाँ पे आपको बोतल होल्डर मिलता है, प्लस पेपर होल्डर मिलता है।
तो दोस्तों अब इसके एक्सटीरियर के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो इसका व्हील बेस है वो 3880 mm का है। और एक बार इसका जो आपको जो बॉक्स बॉडी मिलता है उसको मैं ऊपर करके दिखा देता हूँ कितने कितने टाइम में ऊपर होता है। अब इसके अंदर आपको दो वेरिएंट मिलते हैं, एक तो कैबिन विद बॉक्स बॉडी और कैबिन विद स्कूप बॉडी। वो डिपेंड करता है आप कौन सा लेते हैं। और अगर आप लोड बॉडी ऑप्शन में जाते हैं तो आपको उसके अंदर भी दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो 16 क्यूबिक मीटर का और एक 14 क्यूबिक मीटर का। तो दोनों के अंदर आपको बॉक्स बॉडी और स्कूप बॉडी मिलता है। वहीं पर अगर इसकी फ्रेम की बात कर लेते हैं तो आपको लेडर टाइप स्ट्रेट फ्रेम मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका एक बार ओवरऑल लुक। और अगर आपको इसके अंदर एक प्रीमा वेरिएंट भी आता है, टाटा प्राइमा वेरिएंट भी आता है, जिसका 2825.TK के नाम से आता है टाटा प्रेमा, आप वो भी ले सकते हैं। लेकिन जो उसकी प्राइस स्टार्ट होती है वो 39 लाख के समथिंग उसकी प्राइस स्टार्ट होती है। और इसके अंदर आप 230 हॉर्स पावर वाला इंजन भी ले सकते हैं। अभी मैं आपको इसके इंजन के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले इसके टायर के बारे में आपको बता देता हूं। तो इसके अंदर आपको 11 इंटू ट्वेंटी के माइनिंग टायर्स मिलते हैं और ऑप्शनल में आप दोस्तों 11 इंटू ट्वेंटी के नायलॉन टायर भी ले सकते हैं। ये इसका स्पेयर व्हील और ये इसका फ्यूल टैंक। इसके अंदर आपको 300 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है, पॉलीमर फ्यूल टैंक मिलता है इसके अंदर आपको, जो कि एंटी फ्यूल थेफ्ट के साथ आता है। ये dual batteries battery cut off switch के साथ आती है। अब इसके इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसके अंदर आपको 6.7 लीटर का 6 सिलेंडर इंजन मिलता है, जो कि 250 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है और ये मैक्सिमम 2300 आरपीएम पे 250 हॉर्स पावर अटेन कर लेता है और 950 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है ये, जो कि 1000 से 1800 आरपीएम के समथिंग ये टॉर्क डिलीवर करता है। वहीं पर अगर क्लच की बात करें तो यहाँ पे आपको 430 एम एम डाई की क्लच मिलती है और जो ट्रांसमिशन मिलता है इसके अंदर आपको 9 स्पीड मिलता है और जो गियर बॉक्स आता है इसके अंदर वो G one one five zero gear box आता है। यहाँ पे एक ओवरऑल लुक ले सकते हैं आप इसका। अब इसके रियर एक्सल की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर आपको सिंगल रिडक्शन हाईपॉड गियर्स मिलते हैं, फुली फ्लोटिंग एक्सल के साथ आता है जो कि आर ए वन जीरो नाइन। और अगर रियर की सस्पेंशन की बात करें तो आपको बोगी सस्पेंशन मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रियर में बोगी सस्पेंशन मिलता है। एक बार आप क्लोजर लुक ले देख सकते हैं इसका। अब इसके फ्रंट एक्सल के बारे में बात कर ले तो फ्रंट के अंदर आपको four I beam reverse yellow type मिलता है और फ्रंट सस्पेंशन मिलता है आपको सेमी इलिप्टिकल लीफ स्प्रिंग। प्लस यहाँ पे आपको एक फ्रंट में प्लेट मिलती है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं।
ये जो माइनिंग के टाइम पे स्टोन्स वगैरह से बचाती है इसको। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको इसकी कंप्लीट डिटेल्स बता दी, इसके अंदर आपको कौन सा कैबिन मिलता है, क्या इसका गियर बॉक्स है, टोटल स्पेसिफिकेशन बता दी। अगर आपको और भी कोई स्पेसिफिकेशन जाननी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में को बता सकते हैं। और आपको ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए आगे भी लेते लेके आता रहूंगा दोस्तों। तो इस वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल बटन को जरूर दबा देना ताकि आपको हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल जाए दोस्तों। सो दोस्तों thank you for watching this video.